दोस्तों, pre workout food में शामिल करें ये आठ चीज़ें, वर्कआउट के समय आएगी भयंकर energy. Pre workout meal workout से 30 से 40 मिनट पहले ऐसी चीज़ें खानी चाहिए जो कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन से भरपूर हो। इससे वर्कआउट के समय एनर्जी बढ़ाने और मसल्स रिकवरी में मदद मिलती है। ऐसे ही आठ फूड हैं जो एक्सरसाइज से पहले आप खा सकते हैं, तो आइए जानते हैं उनके बारे में। एक्सरसाइज के समय एनर्जी और स्टेमिना की ज़रूरत होती है। वर्कआउट शुरू करने से पहले एनर्जी और स्टेमिना को बढ़ाने के लिए जो फूड खाए जाते हैं उन्हें pre workout food कहा जाता है। Pre workout food हमेशा हेल्दी और पौष्टिक होना चाहिए ताकि वो वर्कआउट के लिए पर्याप्त एनर्जी दे सके। वर्कआउट से पहले कुछ हेल्दी खाने से एक्सरसाइज अच्छे से कर पाते हैं और मसल रिकवरी में भी मदद मिलती है। Pre workout food में हमेशा कार्ब और प्रोटीन का सही बैलेंस शामिल होना ज़रूरी है, जिससे आपके शरीर में एनर्जी आती है और थकान भी कम हो जाती है। अगर आप भी वर्कआउट करते हैं तो इन फूडों को वर्कआउट से 30 मिनट पहले सेवन करें, जिसमें पहला है ओट्स। ओट्स फाइबर, कार्ब और अन्य पोषक तत्वों से भरपूर होता है, इसलिए वर्कआउट से पहले इसे खाने की सलाह देते हैं। दरअसल ओट्स वर्कआउट के लिए लंबे समय तक एनर्जी बनाए रखते हैं, जिससे देर तक अच्छा वर्कआउट करने में मदद मिलती है। ओट्स विटामिन बी का भी काफ़ी अच्छा सोर्स है, जो कार्बोहाइड्रेट को एनर्जी में बदल देता है, इसलिए वर्कआउट के 30 से 40 मिनट पहले अनप्रोसेस्ड ओट्स खा सकते हैं। दूसरा है केला। केला एनर्जी का सबसे अच्छा सोर्स है। इसमें कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन की काफ़ी अधिक मात्रा होती है, जो नसों और मांसपेशियों को काम करने के लिए प्रमोट करता है। यह एक्सरसाइज परफॉर्मेंस को सुधारता है और शरीर के फैट को एनर्जी में बदल देता है। इसके अलावा यह कई विटामिन और मिनरल से भरपूर होता है और डाइजेशन को भी सही करता है। तीसरा है ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में हेल्दी फैट, प्रोटीन, कुछ मात्रा में कार्बोहाइड्रेट और फाइबर पाया जाता है। यह पचने में आसान होता है और न्यूट्रिशन से भरपूर होता है। ड्राई फ्रूट एनर्जी लेवल को तुरंत बढ़ा देता है, जिससे वर्कआउट के लिए एनर्जी मिल सकती है। लेकिन ध्यान रखें, ड्राई फ्रूट में फैट भी काफ़ी अधिक मात्रा में होता है। अधिक मात्रा में खाने से आलस आ सकती है, इसलिए ओट्स में मिलाकर इसका सेवन कर सकते हैं। चौथा है फल और ग्रीक योगर्ट। फल और ग्रीक योगर्ट के कॉम्बिनेशन को वर्कआउट से पहले खा सकते हैं। फल में कार्बोहाइड्रेट होता है और ग्रीक योगर्ट में प्रोटीन काफ़ी अधिक मात्रा में पाया जाता है, इसलिए इस कॉम्बिनेशन को वर्कआउट से पहले खा सकते हैं। पांचवा है होल ग्रेन ब्रेड।
होल ग्रेन ब्रेड एक पीस खाने से ही वर्कआउट के लिए पर्याप्त कार्ब मिल जाता है, इसलिए चाहें तो इसे भी खा सकते हैं। इसके साथ प्रोटीन लेने के लिए उबले अंडे खा सकते हैं। यह कार्ब और प्रोटीन के कॉम्बिनेशन को पूरा करता है। छठा है पीनट बटर, सेब और किशमिश। पीनट बटर में मोनो अनसैचुरेटेड फैट पाया जाता है। सेब, किशमिश में हेल्दी फैट और कार्ब पाया जाता है। इससे भूख भी मिटेगी और यह कॉम्बिनेशन वर्कआउट के लिए पर्याप्त एनर्जी भी देगा। सातवां है अंडे। एक्सरसाइज से पहले खाने के लिए अंडा सबसे अच्छा माना जाता है। यह प्रोटीन, अमीनो एसिड के साथ कई आवश्यक विटामिन से भरपूर होता है, जो कि वर्कआउट में मदद करते हैं। जिम जाने से पहले एक से दो उबले हुए अंडे खाकर जा सकते हैं या फिर आमलेट को ब्राउन ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं। आठवां है कॉफ़ी। कॉफ़ी में फैट बर्न करने वाले गुण काफ़ी अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। कोशिश करें कि जिम जाने से पहले एक कप ब्लैक कॉफ़ी ज़रूर पिएं। यह फैट सेल्स को एनर्जी के रूप में यूज करने में मदद करती है और वज़न को कम करने में भी मदद मिलती है। लेकिन याद रखें, अगर देर शाम वर्कआउट कर रहे हैं तो इसका सेवन ना करें, नहीं तो नींद आने में भी समस्या हो सकती है।